इससे पहले वीडियो में मैंने ये ब्लाउस की कटिंग जो थी ये मैंने आपको दिखाई है जैसे ये गले की कटिंग कैसे करनी है मत का गला जो कट किया है आमने तो इसे कैसे कट करना है और इसे कैसे स्टीच करना है तो इसकी कटिंग मैंने आपको दिखाई थी इसके बीच स्रीच का पैच के से तयार करना है यह भी इससे पहले वीडियो में आपको दिखाया हैं तो पहले हम यह गला जो है कि इसे कैसे तवार उर्यार करना है यह देखते हैं हुर और कुछ तो यहाँ पर हमने कपड़े के उपर इस तरसे इसको स्टीच करना शेया गो do क्रफ़ कर ़िया दो भाइब कर दो रड्मक्रम राम जा सबस्ट है अर बाद़ अर टा में ड़्मक्राइब प्रबब भॉप सबस्या थाल इस तरह से हमने गले के उपर स्टीच किया है अब यहां भी हमें क्या करना है इस तरह से इसको कर दो कर करना है आदा ही चोड़के करा कुछ अंपतर चाहिए अधर के अगर के शोड़के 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 शोड़ा है कुछ गफ JACK कुछ आपि यहां पर में क्या करना है इस तरह से इसको कट लगाना है यह भी sentence कुछ लगाना है जैसे गोलाई में में इसको कट लगाना है और यहां पर में इसके ऊपर इस तरह से सिलाई लगानी है नहीं गजराजों पडाब सकित還有 है औमया Leadership क्यों आए झाल इस तरह से हमने इसको साइड जो है इसकी किनारी इसे हमने फोल्ड किया है अभी यहाँ पर हमें क्या करना है अंदर के साइड में यह कपड़े को इस तरह से कट करना है इस तरह से हमने इसको कट किया है उपर के साइड में भी हमें इसे एक जैसा करके लेना है और यहाँ पर हमें इसका जो सेंटर है इसे हमें कट करना है यहाँ पर हमने इसका सेंटर निकाला है आप चाहे तो इसको मार्किंग भी कर सकते हैं अभी यहाँ पर हमार यह जो बैक सेड है बैक सेड के उपर हमें इस तरह से इसको रखना है यहाँ पर और इसका जो सेंटर है सेंटर पर यह सेंटर आना चाहिए अब यहाँ पर हमें जिसी यह जो गला है गले की किनारी पर हमें यह सिलाई लगानी है अब यहाँ झाते है झाल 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 कि इस तरह से अमने यह गला जो है वह स्टीच किया है अब यहाँ पर हमने क्या किया है जैसे गले के उपर सिलाई लगाई है अब यहाँ हमें इस तरह से गले के किनारी पर यह हमें कट करना है कि इस तरह से अमने यह गला जो है वह कट किया है अब यहाँ पर हमें गोलाई में हमें इसे कट करना है इस तरह से हमें यह गलाई में इसे हमें कट करना है जैसे हमने यह गोलाई में इसे कट किया है अब यहाँ भी हमें अंदर के साइड में इसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें प्रेस लगानी है इस तरह से हमें इसको फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें एक बार प्रेस लगानी है इस तरह से गले को हमने अंदर के साइड में इसको फोल्ड किया है फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर हमने यह प्रेस लगाई है और गले के किनारी पे हमें यह सिलाय लगानी है तो आप चाहे तो इसके उपर गले के उपर लेज भी लगा सकते हैं और यहाँ पर आपको डोरी लगा के लटकन भी लगा सकते हैं तो यहाँ पर आपको जो डीब गला चाहिए तो इस तरह से आप डीब गला भी बना सकते हैं तो इसके बीच का जो patch है ये तयार करने वाले हैं लेकिन इसका बीच का जो patch है मैं आपको अगले वीडियो में दिखाती हूँ कि कैसे तयार करना है यहाँ पे मैंने आपको यह dip gala जैसे simple dip gala जो daily use के लिए भी आप पहन सकते हैं यह मैंने आपको बना के दिखाया है तो यहाँ पे आपको जैसे इसके उपर चाहे तो इसके उपर आप लेस भी लगा सकते हैं जैसे डीब गला और इसके उपर लेस और यहाँ पे हमें डोरी लगानी है यहाँ पे हमें डोरी और लटकन लगानी है तो यह भी बहुत ही अच् तो यहाँ पर मैंने आपको डीब गला कैसे बनाना है यह मैंने आपको दिखाया है तो अबर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे जानल को सब्सक्राइब करें